हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome back to the channel once again. I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज के इस छोटे से व्लॉग में मैं जॉब से आने के बाद के कुछ ग्लिम्पसेस शेयर कर रही हूँ।
सो, हम चारों ही लोग एक साथ आते हैं तो मैं सुबह में ही शाम की तैयारी खाने की करके जाती हूँ। सो that जब बच्चे आएँ तो उनको मैं गरम गरम खाना बना के दे दूँ। तो मैं सुबह सूजी का हलवा बना गई थी, चने बना गई थी और फटाफट से मैंने मशीन में आटा लगा लिया और अब मैं इन लोगों के लिए बना रही हूँ पूड़ी। दोनों ही बच्चों को पूड़ी हलवा चना का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा लगता है। तो मैं महीने में एक आधी बार इस तरीके की मील भी बच्चों के लिए बना देती हूँ।
एंड बच्चों का खाना वगैरह करने के बाद साढ़े पाँच कभी कभी छः भी बज जाते हैं। और उसके बाद मैं बच्चों का सबसे पहले होमवर्क दे, देखती हूँ, उनको ऊपर लेकर आती हूँ। होमवर्क कराने के बाद मैं थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ या फिर कभी कभी पहले रेस्ट कर लेती हूँ, उसके बाद इन लोगों को मैं होमवर्क कराती हूँ। सो, पहली मील में स्कूल से आने के बाद इनको पूड़ी छोले और आई I mean mean, चने और हलवा दे दिया था। और जो सेकंड मील थी उसमें मैंने घर की काजू से मेयोनीज़ बनाई थी उसको ब्रेड पे लगा के दे दिया था। तो काजू भिगो के उसको बस मैंने मिक्सी में पीसा और उसमें नमक काली मिर्च विनेगर और थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से मेयोनीज़ जैसा बना लिया। उसके बाद अपने बर्तन वगैरह का काम होता है किचन की सफ़ाई का काम होता है। एंड तीन ज़रूरी काम और जो बचते हैं वो है बच्चों को सुलाने का, क्योंकि ये बच्चे स्टोरी सुनने के बाद ही सोते हैं, भगवान जी का भोग लगा के शयन कराने का और नेक्स्ट डे हम सबको क्या लेके जाना है उसकी थोड़ी सी तैयारी करने का। तो ये मेरे पास एक हिंदी की बुक है, आजकल मैं ये वाली बुक पढ़ के बच्चों को सुला रही हूँ।
और अब कल की तैयारी में मैं बना रही हूँ पत्ता गोभी का संभारा। तो ये मैंने यूट्यूब पर ही देखा था और ये मैं सेकंड टाइम बना रही हूँ। बहुत ही अच्छा बनता है। इसको आप स्टर फ्राई पत्ता गोभी भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑयल लिया है। ऑयल जब गर्म हो गया था तो मीडियम फ्लेम कर दी थी। उसमें मैं डाल रही हूँ राई, हींग और हल्दी। तीनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद ऑलरेडी मैंने पत्ता गोभी को फाइन चॉप करके वॉश कर लिया है। और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे पत्ता गोभी। आलू, मटर कुछ भी नहीं डालना है, केवल पत्ता गोभी डालनी है। और पत्ता गोभी के ऊपर ही मैंने एक हरी मिर्च डाल दी है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च ना डालना स्वाद के अनुसार मैंने डाल दिया है नमक और फ्लेम मेरी है मीडियम। नमक को इसमें कर देंगे मिक्स। बस इसमें इतने ही मसाले जाते हैं और कोई भी मसाला इसमें नहीं जाता है। उसके बाद भी ये बहुत ही डिफरेंट बनती है। लाइक जो पत्ता गोभी की सब्ज़ी होती है ना, पत्ता गोभी आलू मटर की, उससे ये एकदम डिफरेंट बनती है। अभी आप देखना कि उसका रीज़न क्या है। अब हम मीडियम फ्लेम पर इसको रखेंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, कवर बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये थोड़ी थोड़ी अपने पानी में ही और पकती रहेगी। मीडियम फ्लेम पर इसका पानी पूरी तरह से रिड्यूस हो गया था। पानी जब पूरा रिड्यूस हो जाए उसके बाद फ्लेम को कर देना है एकदम लो, और लो फ्लेम पर भी बीच-बीच में चलाते हुए इसको थोड़ी देर और पकाना है। इस टाइम भी हमको इसको बिल्कुल कवर नहीं करना है। पूरी इस जो Pattagobhi का संभारा है इसको हमको ओपन में ही पकाना है। तो इस टाइम मैंने फ्लेम को लो कर रखा है और बीच-बीच में मैं इसको चला रही हूँ। Pattagobhi का जो संभारा है इसको थोड़ा कच्चा पक्का ही रखा जाता है, फुली कुक नहीं किया जाता है। ऑन the other side दूध को भी गर्म करने के लिए रख दिया है। सुबह बच्चों के लिए भी आ, काम में आएगा, साथ में मेरे को भोग भी लगाना है। और यहाँ पे देखिए ये Pattagobhi का संभारा बन के हो गया है रेडी। तो ये मेरे और विवेक के सुबह लंच के लिए हो जाएगा। और उसके बाद रात में भगवान जी का दूध का भोग लगा दूँगी, भगवान जी को शयन करा दूँगी, क्योंकि मैं जब स्कूल जाती हूँ तो भगवान जी का दोपहर का जो भोग है वो नहीं लग पाता है। सुबह में फ्रूट्स का लग जाता है और शाम में फ्रूट्स का लग जाता है और रात में मैं दूध का भोग लगा देती हूँ। और उसके बाद भगवान जी को शयन कराने के लिए बस भगवान जी का श्रृंगार उतारूँगी, सारा सामान साइड में रखूँगी और भगवान जी को ब्लैंकेट उड़ा दूँगी। एंड बस सोने से पहले स्किन केयर करूँगी थोड़ी सी, और वो मैंने रिकॉर्ड नहीं करी है आज के इस छोटे से व्लॉग में। और आज के व्लॉग को यहीं पर करती हूँ एंड। व्लॉग में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.